हेलो फ्रेंट्स आप सबका हमारे सेनल میں स्वागत है है ऋर आज बनाएंगे साडी का लेंक तो उसके लिए सबसे पहले हम ने साडी को ले लिए है आप देख सकते है tiempo एये पलू है पलू को भी हमने साधीüp में रख दिया एका बलाउज भी साइट करके च्यार मेटर टोटल गागरे के लिए मैंने कपड़ा लिया है एक मेटर ब्लाउस के लिए रखा है पलू में से भी ब्लाउस बन सकता है तो इसके उपर दो ब्लाउस बनाने वाले हैं एक पलू का और एक इस तरह से यह गागरे का मैचिंग का तो यह दो ब्लाउस साइट में रख देंगे हम और फिर यहां पर इसको फोल्ड करके साइट में यहां पर इसमें से मैं निकाल दे रही हूँ एक हमारा जो बेल्ट होता है वो गागरे का जो बेल्ट है वो निकाल रही हूँ तो यहां पर बेल्ट के लिए हमने 6 इंच कपड़ा निकाला है थोड़ा से एक्ष्ट्रा था ब्लाउज के लिए इसमें से मैंने निकाल दिया है गागरा टोटल हमारा चार इंच रह गया है इसे रख देंगे साइट में अभी हमें गागरे की लेंद लेनी है तो यहां पर इतनी सी पट्टी हमें अंदर की साइट फोल्ड करनी है और यह डीजैन लेफे को रखके आदा इंसी लाइका छोड़के इस तरह से 35 रख रही हूँ टोटल नेन 35 रख रही हूँ एक्स्ट्रा कपड़ा हो कट कर रही हूँ तो इस तरह से नापते-नापते हर जगा से कपड़े को कट करना है तो इस तरह से मैं थोड़ा-थोड़ा करके कपड़े क कट करते जारी हूँ आप देख सकते हो तो इस तरह से बराबर करते हुए हमें पूरे गागरे में से एक्ष्ट्रा कपड़ा निकाल देना है अब देख सकते हैं इसी तरह से पूरे गागरे में एक्ष्ट्रा एक्ष्ट्रा कपड़ा जो भी है वो निकाल देंगे तो इस तरह से हमें नाप के बराबर के कपड़ा निकालना है नहीं कम नहीं जादा आप पूरा वीडियो देखोगे तो आपको गागरे की कटिंग और स्टीचिंग दोनों समझ में आए जाएगी और ये प्लेट वाला हम गागरा बना रहे हैं इसमें चोटे-चोटे प्लेट्स लगेंगे कोई चिम्टी वाला गागरा भी बोलता है कोई प्लेट वाला भी बोलता है आपको जैसा समझ में आए उस तरह से ये गागरा बनेगा इस तरह से तो अभी हम करेंगे प्लेट वाले की स्टीचिंग गागरी की तो इस तरह से आप तो इस तरह से बहुती छोटे-चोटे प्लेट्स आपको लेने है प्लेट आपके अकॉरिग भी आप ले सकते हो आपको जितने मोटे परसने थां दो-मोटे भी यहोच्छेbereich छोटे वाले चिमट वाले प्लेट प्लेट इसी तरह से था है आपको यह लगबग 10 in से भी कम है आ तो इस तरह से आप देख सकते हो मैं स्कुरूड ट्रैवर की मतलब से सारे प्लेटों को बराबर ले रही हूं इसी तरह से और आप पूरा देखोंगे वीडियो तो आपको पूरा गागरा बताना समझ में आ जाएगा और इसी तरह से सारे गागरे बनते हैं इसमें आप कम ज्यादा प्लेट डाल सकते हो बोटे पतले जो भी आपको पसंद देख उस तरह से प्लेट बना सकते हो और इसको ध्यान रखना आपके कमर के अकॉरिक होना चाहिए एक इंच बड़ा होगा तो चलेगा ज्यादा बड़ा नहीं चाहिए अपने कमर के अकॉरिक है आपको प्लेट रखना है तो यहां पर इसकी कमर 39 की यह गागरे की तो यहां पर मैं इसकी 39 का लेंद लूँगी इस गागरे का कमर का लेंद तो इसके according मैं सारे plates डाल रही हूँ अगर ज्यादा कपड़ा है और plates कमर कम है और 4 मिटर का कपड़ा है तो आपको नीचे की साइट ज्यादा कपड़ा दबाना है अगर कमर ज्यादा है तो आपको थोड़ा थोड़ा जैसे मैं देख रही हूँ आप मैं थोड़ा थोड़ा दबारी हूँ उससी तरह से आपको थोड़ा थोड़ा दबाना है उपर प्लेट का लेवल बराबर होना चाहिए, नीचे एक्स्ट्रा कम कर सकते हम प्लेटों को दबाते हुए, कपड़े को नीचे एक्स्ट्रा दबा सकते है, तो इसी तरह से मैं सारे प्लेट्स बरते जा रही हूँ, तो इसी तरह सारे प्लेट्स हमारे कमप्लेट हो जाएंगे, तो आप देख सकते हो सारे प्लेट्स कमप्लेट हो चुगया, और अभी हमें चैन के लिए दोनों साइट से सीलाई लेनी है, तो पहले मेजर टेम से नाप लेंगे, तो यहां पर देख सकते हो थोड़ा से से यहां पर देख सकते हैं दोनों साइट से मैं इस तरह से स्टीचिंग कर रही हूँ तो यह हमारा कमप्लेट हो चुके प्लेट बन के रेड़ी हो चुके यहां पर एक प्लेट खुल गया था तो उसको वापस ले रहे हैं अब भी हमेरी जो नीचे वाली पटी है उसको फोल् कि यहां पर देख सकते हो साड़ी का यह लेंगा बनने के लिए रेड़ी हो रहा है तो पूरी पटी इसी तरह से आपको फोल्ड करनी है पटी एक बराबरे फोल्ड करनी होती है कम जादन नहीं करनी है बहुत ही इसी पटी फोल्ड हो जाती है आपारे तो यहां पर देख सकते हैं इस तरह से मैं सारी पटी को फोल्ड करते जा रही हो पूरे चार मीटर में इसी तरह से पटी को फोल्ड करना होता है बहुत ही इजी तरीका यहां पर छोटा सा प्लेट में लगाया है क्योंकि गूज आ रही थी इसलिए और यह हमारा प्लेट्स पटी फोल्ड होके रेडी हो चुकी है और अभी हमें उपर की लेन प्लेन ही है तो अभी हमें लगाना गागरे में बेल्ड तो उसके लिए पहले आदाइन जितना पहले फोल्ड कर देंगे एक साइट से यह चैंज का बेल्ड है तो हमने जो कटिंग किया था वो बेल्ड नहीं लगा रहे है जो गागरे के उपर की साइट में से जो निकला था बेल्ड वही निकाल रहे है लगा रहे है तो इस तरह से कपड़ा निकलाता है उसमें से बेल्ट बनाया है और इस तरह से एक साइट से चैन के लिए हमें सिलाई कर देनी है और फिर गागरे को भी हमें उल्टा है रखना है और बेल्ट को भी जुलेफा है उसको भी उल्टा ही रखना है ऐल्टा रखने के बाद इस तरह से सारी पलेटों को ठीक करते हुए इसके उपर बेल्ट को रखना है और नीचे कोई पलेट आ गए है इसके अंदर तो उसको निकाल देंगे इस तरह से और अच्छे if we की उपर बेल्ट को रखते हुए स्टीच करना है ऐल्टी साइट से, आप δेख सकते हो यह पर कैम इसलिए इसलिए डार आप इसलिए ऐसे शाइट Be Alzate साइट करने है इसलिए हिसलिए मैंने इसलिए राद बसे हमसे हमने और फिर अंदर की साइट दबा देंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यह एक इंच है, एक्ष्ट्रा है, तो वह मैं अंदर ही रख रही हूँ, और फिर हमें इसको सीधा कर देना है, और सीधा करने के बाद इस तरह से स्टीचिंग करनी है इसकी, तो देख सकते हैं, यह वा में उसकी स्लाइ करनां प्लेटों को आपको एकदम बराबर रखना है graigate zahe on a प्लेट कई नीचे ना जाए her, में सीदे करते हुए tablet को आपको पूर his dinner करना है और अंदर वाला धागा, भी बार नहीं दीखना चाहिए , तो इस तरह से यह लेफा लगाना है इस तरह से लेफा लगाने से क्या होता है आपका जो भी गागरे में जो गुज होती है वो नहीं आती है बिल्कुल गागरे का जो लेफा है उसमें बिल्कुल गुंच नहीं आती है एक दम परफेक्ट बन के रेडी हो जाएगा आप देख सकते हो इस तर तो इस तरह से उसको कट करके वापस से इसको लेफे को लगा दिया है तो यहां पर देख सकते हैं तो परफेक्ट लेफा बनके हमारा रेडी हो चुका है और अभी हमें इसको कर देंगे गागरे को दोनों साइट से किनारी फोल्ड और फिर यहां पर स्टीच कर देंगे जिसस तो इस तरह से चैन के लिए मैं यहां पर तीन इंच रखूंगी और फिर यहां तक मैंने सिलाई की है फिर इसको अब तो यहां पर देख सकते हैं गागरे का कुछ इस तरह से लुक आ रहा है प्लेट वाले गागरे का और इसका गेर भी आप देख सकते हो और पहनने के प्लेट वाले अमरेला कलिकर्ट राजपुति कोई भी लेंगा आपको हमारे चैनल पर सिखने को मिल जाएगा तो इस तरह से हमारा वीडियो कंप्लेट हो चुका है कागरा बनके